हेलो एवरीवन, दाद चाहे आपको कितना भी पुराना हो, जड़ से ख़त्म हो जाएगा इस घरेलू नुस्खे से। सौ परसेंट कारगर है ये घरेलू नुस्खा। आपको कितनी भी पुरानी खाज खुजली की समस्या है, हाथ पैरों पर दाने दाने हो जाते हैं, उसकी समस्या में भी आप इसे लगा सकते हैं। आप इसे पंद्रह दिन लगा करके देखिएगा, आपकी दाद की समस्या बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। और अगर आपको खाज खुजली है तो इसे पाँच दिन में ही आप इससे निजात पा लेंगे। ये बेहद कारगर घरेलू नुस्खा है, आज से पहले आपने नहीं देखा होगा। ये हमारे बड़े बुजुर्ग बताया करते थे, उन्हीं का बताया हुआ है घरेलू नुस्खा आज मैं आपके सामने शेयर कर रही हूँ। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और बहुत ही कम चीज़ों से ये बन करके तैयार हो जाता है। तो इसके लिए हमें चाहिएगा एक करेला, या एक या दो करेले से ही ये नुस्खा बन जाता है और बेहद कारगर ये हमारी खाज खुजली को जड़ से ख़त्म कर देता है। एक बार आप इसे यूज करके देखिएगा, आपकी खाज खुजली चाहे कितनी भी पुरानी हो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। बेहद असरदार घरेलू उपाय है फ्रेंड्स। तो इसके लिए हमें लेना है करेला, और करेले का हमें ये ऊपर का छिलका उतारना है। करेले को हमें अच्छे से धो करके इसे सुखा करके लेना है, जिस पर बिल्कुल भी पानी नहीं लगा रहना चाहिए। तो ऐसे हमें इसका ऊपर का ये जो छिलका है ये उतार लेना है। या तो आप इसे कद्दूकस से भी इस ऊपर वाले छिलके को कस सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह से चाकू से ऊपर का जो ये कड़वा छिलका होता है करेले का, ये हमें उतार लेना है। तो इस छिलके से ही ये रेमेडी बनके तैयार होती है, जो हमारी दाद खाज खुजली को दूर करेगी। तो देखिएगा फ्रेंड्स, इस रेमेडी में हम क्या-क्या चीज़ें और डालेंगे और इसे हमें कैसे लगाना है, ये सारी बातें मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगी। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद हो सकती है। सर्दियों में आजकल बहुत ज़्यादा समस्या रहती है दाद खाज खुजली की, तो आप इस तरह से ये जो रेमेडी लगाएंगे, आपकी जो खुजली है, दाने दाने हो जाते हैं शरीर पर, या फिर दाद की समस्या है, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो आप इस तरह से इसे छोटे से मामजस्ते में डालकर अच्छे से पीस लेंगे, या फिर आप इसको ग्राइंडर जार में डाल करके भी पीस सकते हैं। तो ये मैंने इसको इसमें अच्छे से इसे पीस लूँगी। तो फ्रेंड्स, इसको हमें ऐसे पीसने के बाद या तो आप इसको कपड़े में इसे छान करके इसे निचोड़ सकते हैं, नहीं तो आप एक छोटी छलनी ले लीजिएगा और उस छोटी छलनी से भी आप इसको छान सकते हैं। नहीं तो आप एक छोटा सा कपड़े का टुकड़ा ले लीजिएगा, एक छलना, उसमें आप इसे रख करके उसकी पोटली बना करके भी इसे छान सकते हैं। तो मैंने एक छोटी छलनी ले ली है और इसी में ये मैं पिसा हुआ करेला डाल दूंगी।
तो देखिएगा इस तरह से फ्रेंड, जैसा आपको आसान लगे इस तरह से आप इसका रस निकाल सकते हैं। तो हमें इस करेले के जो ये ऊपर का हिस्सा होता है कड़वे वाला, उसका हमें इस तरह से करेले का ये रस निकाल लेना है। तो ऐसे चम्मच से दबा के मैंने रस निकाल लिया है। कुछ मैंने हाथ से ऐसे अच्छे से दबा करके इसका करेले का ये रस निकाल लिया है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, एक करेले में से इतना रस निकल जाता है। ऊपर की परत का ये हमें बस निकालना है। आप जो ये करेला बचा है इसकी सब्जी बना सकते हैं। ये मैंने ली है दो कपूर, जो हम पूजा में यूज करते हैं। तो ये दो कपूर को हम ऐसे अच्छे से हाथ से ऐसे बारीक करके पीस करके इसमें डाल लेंगे। ये भी हमारी खाज खुजली को बहुत ही जल्दी दूर करता है। तो हमने इसमें दो कपूर की टिक्की डाली है। जो छोटी छोटी सी टिक्की आती है कपूर की, वही हमें इसमें डालनी है। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नारियल का तेल। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास नारियल का तेल नहीं है तो आप इसमें कैस्टर ऑयल भी डाल सकते हैं, अरंडी का तेल भी इसमें डाल सकते हैं। अरंडी का तेल भी बेहद कारगर होता है खाज खुजली के लिए। तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच नारियल का तेल। नारियल के तेल को डालकर इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए, ये हमारी दाद खाज खुजली को इतनी जल्दी दूर करेगा। अगर आपके सालों से पुरानी दाद है तो आप इसको पंद्रह दिन लगातार लगाएंगे और आपकी खाज खुजली तो पाँच दिन लगाने से ही बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। ये बेहद कारगर घरेलू उपाय है। एक छोटा सा कॉटन का टुकड़ा ले लीजिएगा। ये मैंने एक छोटा सा रुई का टुकड़ा ले लिया है। तो इस तरह से इसमें रुई को अच्छे से भिगो करके और आपको जहाँ भी आपके दाद है या फिर दाने हैं, खुजली है, इस तरह से ऐसे आप हल्के हाथों से इसे लगा करके हल्के हाथों से ऐसे मसाज कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आपको नहाने के बाद इसको लगाना है और इसको लगा करके आपको पाँच छः घंटे ज़रूर रखना है। पाँच छः घंटे के बाद ही आप नहा सकते हैं इसको लगाने के बाद। तो अपनी स्किन पर आप इसको पाँच छः घंटे ज़रूर लगा करके रखिएगा और देखिएगा आपकी जो दाद खाज खुजली ऐसे जड़ से ख़त्म हो जाएगी जैसे कभी हुई नहीं थी। ये बेहद कारगर घरेलू उपाय है फ्रेंड्स। मेरी इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें। अब मिलती हूँ अगली वीडियो।